हाय फ्रेंड्स, आज इस video में हम anda khane ke fayde or nuksan के बारे में बात करेंगे। anda हमें पूरा खाना चाहिए या फिर पीला भाग या फिर सफ़ेद भाग, इसको भी समझेंगे। परंतु इससे पहले समझते हैं कि ande के अंदर आखिर पाया क्या क्या जाता है। आपको बता दें कि एक ande में आपको 6 ग्राम प्रोटीन, 78 कैलोरीज और 5 ग्राम के लगभग आपको फैट देखने को मिलता है। इसमें सोडियम और पोटेशियम भी काफ़ी अच्छी मात्रा में पाया जाता है, जो कि आपके ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मदद करता है। जो भी लोग बॉडी बिल्डिंग करते हैं या फिर जिम जाते हैं या फिर कोई भी फिजिकल एक्टिविटी ज़्यादा करते हैं तो उनके लिए ये काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि इसमें प्रोटीन की मात्रा काफ़ी अच्छी पाई जाती है और साथ ही साथ इसमें कैलोरी और फैट भी काफ़ी अच्छी मात्रा में पाया जाता है, जो कि आपको मसल्स बढ़ाने का काम करता है। यह आपके शरीर में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन को बढ़ाता है, जो कि आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। anda आपके शरीर में हड्डियों और मांसपेशियों को मजबूत बनाता है, क्योंकि इसमें कैल्शियम और पोटेशियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जिससे कि आपकी हड्डियां और मांसपेशियां काफ़ी मजबूत बनती है। यदि आपको ऐसी कोई भी प्रॉब्लम है तो आप इसका सेवन जरूर करें। यह आपकी आंखों के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। यदि आपको कोई आंखों से संबंधित प्रॉब्लम है तो आप इसका सेवन जरूर करें। अब बात आती है दोस्तों कि एक दिन में हमें कितना सेवन करना चाहिए। दोस्तों आपको बता दें कि यदि आप जिम या फिर एथलीट हो तो आप 4 से 5 एक दिन में ले सकते हो, क्योंकि आपको इसकी नीड होती है। परंतु एक बात का ध्यान रखें, यदि आप ज़्यादा मात्रा में आप इनको लेते हो तो आपको पीला योग इसको हटा सकते हो, क्योंकि इसमें फैट की मात्रा काफ़ी ज़्यादा होती है और प्रोटीन का भाग तो सिर्फ सफ़ेद भाग में होता है, उसमें लगभग आपको 5 ग्राम प्रोटीन देखने को मिलता है। यदि आप फिजिकल एक्टिविटी ज़्यादा नहीं करते तो पर डे आप 2 ande रोज़ ले सकते हो। ठंड के मौसम में आप इन्हें रेगुलर भी ले सकते हो, वैसे नॉर्मल मौसम में आप हफ्ते में 1 या फिर 2 बार भी ले सकते हो। बाकी आपकी बॉडी टाइप पर निर्भर करता है कि आपकी बॉडी टाइप किस प्रकार की है और वो कितना उसको पाचन कर सकती है। यदि आप नॉन वेजिटेरियन हो तो इसे अपनी डाइट में ज़रूर ऐड करें, यह बहुत ही अच्छा सोर्स और सस्ता भी काफ़ी होता है। और कोई भी डाइट हो तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। ऐसी मोर वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। धन्यवाद।